आंकडों में छिपा है कई परिवारों का दर्द मदद का कर रहे इंतजार महामारी में मृत कोरोना वॉरियर्स के आश्रितों को मदद की तरकार हेमन्ध सरकार की समाचिक आर्थिक सर्वेशन की घोशना से बंधी आस नमस्कार आजोत सिपाही विसेश में आपका स्वागत है मैं हूँ राकेश सिंग कोरोना की दूसरी लहर अब ढलान पर है जारखन में हर दिन नए मरीज मिलने की संख्या घट रही है सक्रिय मामले कम हुए है कोरोना से मौतें कम हो रही है इन तमाम बातों को स्थापित करने के लिए आँकड़ों का सहरा लिया जाता है कोरोना की स्थिती को बताने के लिए सरकार, मीडिया और आम लोग इसी तरह के आँकड़ों का जिक्र कर अपनी बात के पुस्टी करते हैं आंकड़ों के घटे क्रम को देखकर भले ही संतुस्टी मिलती है लेकिन कई ऐसे परिवार हैं जिनके लिए ये महस एक आंकड़ा नहीं है इस आंकड़े में उनका दर्द छिपा है कोरोना की दूसरी लहर कई परिवारों पर कहर बन कर टूटी उनके परिवार के एक मात्र काम करने वाले की मौत हो गई है उनके सामने आर्थिक संकट उभर आया है खासकर उन परिवारों के लोग जिन्होंने कोरोना वालियर्स के रूप में काम किया नो जाने कितने ही लोगो अपनों को छोड़ कर दुनिया को अलविदा कह गए आज उन पड़िवारों को सरकार और समाज की मदद की जरूरत है ऐसे ही लोगों की स्थिती का आक्लन करती अजोट सिपाही के रौशनितिक संपादक प्रशान जाकी विस्तरित रिपोर्ट कोरोना की दूसरी लहर पूरे देश की तरह जारखन के लिए भी कहर बन कर तूटी मार्श के अंतिम सप्ताह से लेकर मई मध्य तक कोरोना चरम पर रहा हर दिन चार से पांच हजार मरीज मिल रहे थे सक्रिय मामले 61 हजार के आंकड़े को पार कर रहा था हर दिन 100 से जादा मौते हो रही थी हालत ये हो गई की शहर से लेकर गाउं तक कोरोना संक्रमा की चपेट में थे लोगों को आक्सिजन, बेड और अन्य स्वास्त सुविधाओं के लिए भी परिशानी का सामना करना पड़ रहा था इन सब के बीच कुछ ऐसे लोग भी थे जो लगतार कोरोना संक्रमितों की मदद कर रहे थे डॉक्टर, नर्स, पारामेडिकल स्टाफ, सरकार के विभिन विभागों के अधिकारी और कर्मी, सिक्षक, पॉलिस और नचाने कितने अन्य लोगों की कोरोना संक्रमितों में लोगों की मदद के लिए ड्यूटी लगी थी उन्हें हम कोरोना वारियर्स कहते हैं इन कोरोना वारियर्स का परिवार किस मांसिक तनाफ में रहा ये उनके नजदीक जाने पर ही समझा जा सकता है कोरोना वारियर्स जब घर से निकलते हैं तो उनके साथ साथ पूरा परिवार मांसिक तनाफ में रहता है वे खुद ही नहीं उनका पूरा परिवार सुरक्षा के घेरे में रहता है ऐसा ही कुछ रामगड के एक डॉक्टर के साथ हुआ था वो हर दिन लोगों की सेवा करने डूटी जाते तमाम सावधानियों के बाद भी कोरोना उनके घर तक पहुचा और मा को संकरमण ने जकड लिया वो अपनी मा को नहीं बचा सके ऐसे ही एक सक्षक ने पिछले दो महीने से अपनी पतनी और बच्चों को माई के भेज रखा है वो अकेले रह रहे हैं क्योंकि उनकी डूटी अस्पताल में लगी है कहीं संकरमण घर तक ना पहुच जाए और परिवार के लोग चपेट में नहीं आएं इसलिए अकेले रह रहे हैं इसी तरह के बात एक पुलिस कॉंस्टेबल ने भी बताई वो भी चार महीने से परिवार के पास नहीं कया है देखा जाए तो कुरोना वारियर्स का पूरे परिवार ही परोख्ष रूप से लोगों की मदद में लगा रहा उधर कुछ परिवार तो वैसे हैं जिनके मुखिया कुरोना मरिजों की साहिता करते खुद पीडित हो गए और काल के क्रास बन गए जारखन में महमारी की दूसरी लहर में 3983 लोगों की मौत का आंकड़ा सामने आया है ये पुस्ट आंकड़े है जबकि इस से कही अधिक लोगों की मौत का नुमान लगाया जा रहा है तो दर्ज नहीं हो पाया इनमें कई कोरोना वारियर्स भी शामिल है रजव में पहली लहर में 20 डॉक्टरों की मौत होई थी जबकि दूसरी लहर में 34 डॉक्टरों की मौत होई है अपनी डूटी निभाते हुए 34 पुलिस कर्मियों की मौत होई है कोरोना संकट में सिक्षकों के विभिन जगहों पर ड्यूटी लगी थी रच में 249 सिक्षकों की मौत हुई है वहीं रच प्रशाषनिक सेवा और अन्य सेवा के एक दरजन अधिकारियों और कर्मियों की मौत हुई इसके अलावा नर्स पारामेडिकल स्टाफ समेथ कई लोग ऐसे हैं जो कोरोना योधा के रूप में लोगों की मदद के लिए आगे आए और खुद कोरोना के क्रास बन गए ऐसे लोगों का परिवार राज आशा भरी नजरों से हेमंद सरकार की ओर देख रहा है उन्हें आर्थिक मदद और समाजिक संबलता की जरूरत है सिक्षक संग कर्मचारी संग आईयमे समेथ अन्य संगठणों ने अपने अपने शेतर के लोगों के लिए सरकार से मदद की अपील की है मुख्य मंतरी, स्वास्थ मंतरी और अन्य संबंधित अधिकारियों को पत्र लिखा है सरकार ने भी आर्थिक समाजिक सर्वेक्षन करानी की घोशना की है सभी जिलों को इस बाबत आदेश दिया गया है सरकार सरवेक्षन के बाद कोरोना से मृतक परिजनों को मदद के लिए कदम उठाई की इस काम को जल्द से जल्द अंजाम देने की जरूरत है क्योंकि रच में कई ऐसे परिवार हैं जिनका कमाने वाला मुख्या ही चल बसा है ऐसे परिवार घोर आर्थिक संकट से जूज रहे हैं उन्हें रोज मर्रा की जरूरतों को पूरा करने में भी परिशानी हो रही है ऐसे ही कोरोना वारियर्स के रूप में योगदान देते हुए मृतकों के परिजनों की स्थिती भी बहुत अच्छी नहीं है कई परिवार ऐसे हैं जिनके बच्चे छोटे हैं परिवार के जिम्यदारी उन पर थी उनकी मौत से परिवार तूट गया है अनुकंपा पर नौकरी मिलने की प्रक्रिया लंबी है पेंशन ये अन्य फंड की राशी मिलने में देर हो रही है उनके सामने भी संकट है सरकार को इन तमाम पहलों पर अब तीवरता से काम करने और उन तक मदद पहुचाने के लिए ठोस ख़दम उठाने की जरूरत है जहरखंड सरकार ने ऐसे मृत कर्मियों के आश्रितों के लिए 48 घंटे के भीतर तमाम लाभ का भुपतान करने का नियम बनाया है लेकिन इसका अनुपालन सुनक्षित कराना भी जरूरी है मृत कुरोना वारियर्स के आश्रितों को इस बकाय के लिए इधर उधर नहीं भटकना पड़े इसकी पुखता ववस्था होनी चाहिए समाज को भी इस काम में आगे आना होगा यदि ऐसा हो गया तो ये छारखंड के लिए बड़ी उपलब्धी होगी आज़ास सिपाही में अभी इतना ही आप हमारे इस योट्यूब चैनल को जरूर सबस्क्राइब करें धन्यवाद